बॉलीवुड की गलियारों में बीते लंबे समय से सुपरस्टार Govinda और एक्टर कृष्णा अभिषेक के बीच के विवाद को लेकर चर्चा हो रही है। देखा जाए तो दोनों के विवाद को लेकर अक्सर खबरें सामने आती हैं। अपने इंटरव्यू में एक दूसरे के साथ झगड़े को लेकर चर्चा करते हुए देखे जाते हैं। हाल ही में Govinda ने अपने इंटरव्यू में अपने दिल की बात रखी है। Govinda ने बात की है अपने भांजे कृष्णा अभिषेक के साथ रिश्ते को लेकर। आखिरकार Govinda ने क्या कहा है, बताएंगे आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिए। दरअसल सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं, जब famous comedy show the Kapil Sharma show में पहुंचे थे Govinda, तब उस दौरान भांजे कृष्णा अभिषेक शो से नदारत रहे। Govinda पहुंचे थे अपने परिवार के साथ और उस दौरान भी Govinda और कृष्णा अभिषेक के बिगड़े रिश्ते को लेकर तमाम बड़ी खबरें सामने आई। कृष्णा अभिषेक ने भी अब तक अपने इंटरव्यूज में कई बार बात सामने रखी है Govinda के साथ विवाद को लेकर, लेकिन हाल ही में Govinda ने चुप्पी तोड़ी है और Govinda ने अपने इंटरव्यू में अपने दिल की बात रखी है। Govinda ने हाल ही में अपने इंटरव्यू में कहा है कि मुझे नहीं पता कौन उनसे ये सब करवा रहा है, नहीं तो वह अच्छा लड़का है। वो ये सब करके ना सिर्फ मजे कर रहे हैं बल्कि इससे मेरी इमेज भी खराब हो रही है। जो भी इसके पीछे है वो चाहता है कि हमारे बीच कुछ सही ना हो। Govinda ने अपने इंटरव्यू में अपने दिल की बात कही है और Govinda ने कह दिया है साफ तौर पर कि ऐसा कौन है जो नहीं चाहता है कि हमारे बीच सब कुछ ठीक हो। Govinda और उनके भांजे कृष्णा अभिषेक के बीच की अनबन की खबरें पिछले कई दिनों से चल रही हैं। ऐसे में देखा जाए तो कृष्णा अभिषेक ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा था कि Govinda उनके बेटे से मिलने हॉस्पिटल तक भी नहीं गए थे। वहीं दूसरी ही तरफ Govinda ने कृष्णा के स्टेटमेंट को जानने के बाद कहा कि कृष्णा को शायद ये बात पता नहीं होगी कि वह अपने परिवार के साथ बच्चों को देखने हॉस्पिटल गए थे और वहां वह बच्चों की देखभाल करने वाले डॉक्टर और नर्स से भी मिले थे। लेकिन बाद में खबर ये भी सामने आई कि कृष्णा की पत्नी कश्मीरा शाह नहीं चाहती थी कि Govinda के परिवार का कोई भी सदस्य उनसे मिले। Govinda ने बताया था कि फिर बहुत रिक्वेस्ट करने पर उन्हें बच्चों को दूर से देखने की परमिशन दी गई और हम भारी मन से अपने घर वापस लौट आए। इतना ही नहीं, ये भी कहा कि वह कृष्णा की बहन आरती सिंह के घर भी गए थे, जो शायद अपने इंटरव्यू में बताना भूल गए।
वेल, देखा जाए तो Govinda को कृष्णा के बर्ताव से काफ़ी दुख पहुंचा और उन्होंने कहा कि अब वह कृष्णा और उनके परिवार से दूरी बनाकर रखना चाहते हैं। ये तमाम स्टेटमेंट सामने आए दोनों के इंटरव्यू के जरिए। लेकिन अब देखा जाए तो Govinda ने कृष्णा अभिषेक की तारीफ करते हुए ये बात कही और कह दिया है कि ये सब करके ना सिर्फ मज़े कर रहे हैं बल्कि इससे मेरी इमेज भी खराब हो रही है। हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.